प्रिय शिक्षार्थियों, नमस्कार। राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान नोएडा उत्तर प्रदेश के सभागार में मैं अंकुश कुमार संस्कृत सेवक आप सभी का स्वागत करता हूँ। उच्चतर माध्यमिक कक्षायाः पाठ्यक्रमे संस्कृत साहित्य नामके उपक्रमे शिवराज विजयस्य यवन दुराचार नामके भागे तत्र पंचमे भागे वयं सम्प्रति पश्यामः अग्रे मूलपाठः। इतः पूर्वम् अस्माभिः चर्चितं यत् कथं भारतवर्षे यवनराज्यस्य अङ्कुरः आरोपितः। तदनु तस्मिन्नेव क्रमे अकबर नामकः एकः सम्राट् आसीत्, यः शान्तिप्रियः विद्वत्प्रियश्च आसीत्। ततः अग्रे वयं मूलपाठं पश्यामः। अस्यैव प्रपौत्रो मूर्तिमद् इव कलियुगं गृहीतविग्रह इव चाधर्मः आलमगिरोपाधिधारी अवरंगजीवः सम्प्रति दिल्लीवल्लभतां कलङ्कयति। अस्यैव पताकाः कैकयेषु मत्स्येषु मगधेषु अंगेषु बंगेषु कलिंगेषु च दोधूयन्ते। केवलं दक्षिणदेशे अधुनापि अस्य परिपूर्णो नाधिकारः संवृत्तः। अस्यैव प्रपौत्रः, इससे पूर्व प्रसंग में अकबर की चर्चा हो रही थी, उसी अकबर के प्रपौत्र यानी परपोते का यह वर्णन है, जो कि मूर्तिमद इव कलियुगम, वह कलयुग के साक्षात मानो जैसे कलयुग ने मूर्ति के स्वरूप में, मनुष्य के स्वरूप में यहाँ जन्म लिया हो, उसी प्रकार कवि की कल्पना देखिए, वह कवि कली के मूर्ति के समान यहाँ कल्पना कर रहे हैं। गृहीत विग्रह इव च अधर्मः, अर्थात विग्रह का अर्थ होता है शरीर, जो हम मनुष्यों का शरीर है उसके लिए विग्रह शब्द प्रयोग होता है। गृहीत विग्रह धारण किया है शरीर जिसने, इस प्रकार इव च अधर्मः, मानो अधर्म ने स्वयं शरीर धारण करके इस पृथ्वी को, इस धराधाम को आक्रांत किया हो, इस प्रकार से कवि कहना चाह रहे हैं। आलमगिरोपाधिधारी, आलमगीर इस उपाधि को धारण करने वाला, अवरंगजीवः, संप्रति हम जिसे औरंगजेब नाम से जानते हैं भाषा में, वह औरंगजीव नामक संप्रति दिल्ली वल्लभताम कलंकयति, वह औरंगजीव इस समय दिल्ली की वल्लभता को, वल्लभ का अर्थ होता है राजा, स्वामी, ईश्वर, अधिपति इत्यादि अर्थ में, वह दिल्ली के राजा के रूप में इस धराधाम को कलंकित कर रहा है, यानी इस धराधाम को दूषित कर रहा है। अस्यैव पताका, इसी औरंगजीव यानी औरंगजेब नामक राजा की पताका, इनकी ध्वजा कैकयेषु, कैकय का अर्थ है संप्रति यह वर्तमान में पंजाब प्रदेश के लिए कहा जाता है। पंजाब प्रदेश का ही पूर्व नाम कैकय रहा है, जो कि सिंधु नदी के इस पार के क्षेत्र के लिए प्रयोग होता था। मत्स्येषु, मत्स्य देश का अभिप्राय यहाँ पे राजपुताना क्षेत्र से है। आज भी जब भारतवर्ष में हम देखते हैं अजय मेरू इत्यादि नगरों में जब वहाँ पर संकल्प पाठ होता है तो उसे मत्स्य प्रदेश कहा जाता है। अत्यधिक प्राचीन काल में कहा जाता है कि वहाँ पर समुद्र था। हाँ, इसीलिए हम देखते हैं, इससे पूर्व हमने काल की महिमा को देखा है पूर्व भाग में, इसी काल की महिमा है कि जो कभी मत्स्य प्रदेश समुद्र अकुपार तल था यानी समुद्र तल था, आज वह मरु मरुस्थल बन चुका है। संपूर्ण राजस्थान में हम परिचित है कि मरुभूमि है, रेगिस्तान है, कहा जाता है वह पहले कभी समुद्र था। मगधेशु, मगध का अर्थ है बिहार का यह दक्षिण प्रांत। अंगेशु पूर्वी भाग को भागलपुर इत्यादि एरिया को अंग प्रदेश कहा जाता है। बंगेशु बंगाल प्रदेश। कलिंगेशु कलिंग का, कलिंग से अभिप्राय यहाँ उड़ीसा से है, जो वर्तमान उड़ीसा प्रदेश है वह कलिंग नाम से जाना जाता है। साहित्य दर्पण में इसका प्रसिद्ध उदाहरण हम देखते हैं लक्षणा के प्रसंग में कलिंगाः साहसिका, इस प्रकार से प्रसिद्ध उदाहरण दिया जाता है। इन सभी प्रदेशों में अस्यैव पताका दोधूयन्ते, इसी यवन अधिपति औरंगजीव की पताका यानी इसी यवन अधिपति की ध्वजा जो है वह सब तरफ दोधूयन्ते वारंवार फहराई जा रही है, वारंवार हमें दृष्टिगोचर होती है। केवलम, केवल भारत का एक भूभाग है दक्षिण प्रदेश, दक्षिण देश, जो अद्यापि आज भी परिपूर्ण नाधिकार समृद्ध, जिस पर आज भी उस औरंगजीव नामक यवन का पूर्ण अधिकार नहीं हो सका है। यद्यपि वह आंशिक रूप से अधिकार था ही, दक्षिण भारत के भी अनेक प्रदेश, अनेक भूभाग जो थे वे यवनों के शासन में ही थे, तथापि एक विशेष प्रदेश दक्षिण भारत का रहा है जो कभी भी यवनों के शासन में नहीं रह सका। आइए इस मूल पाठ के कुछ विशेष शब्दों को समझते हैं। मूर्तिमद, मूर्ति ही, मूर्ति से तात्पर्य विग्रह यानी शरीर। मूर्ति ही अस्य अस्ति इति मूर्तिमत्, मूर्ति पद शब्द से मतुप प्रत्यय। तद अस्य अस्ति तदस्यास्तस्मिन्निति मतुप, तद अस्य अस्ति अस्मिन् इति वा, इस अर्थ में यानी यह इसका है या इसमें है, इस अर्थ में भाववाचक मतुप प्रत्यय होता है।
भाववाचक इनी और ठन प्रत्यय भी इसी अर्थ में होते हैं और ये सभी के सभी हम देखते हैं भाववाचक संज्ञाएं बनती हैं। तो मूर्तिमत भी एक संज्ञा शब्द है। गृहीत विग्रह, गृहीतः विग्रह येन स गृहीत विग्रह, धारण किया है शरीर जिसने वह गृहीत विग्रह, बहुव्रीहि समास हुआ है। यहाँ पर भी ये न शब्द दिख रहा है हमें, इससे हमें स्पष्ट परिलक्षित होता है कि यहाँ बहुव्रीहि समास हुआ है। दिल्ली वल्लभताम, दिल्ल्याः वल्लभः स्वामी, वल्लभ शब्द का अर्थ बताया था स्वामी, ईश्वर, अधिपति, राजा, ये सभी पर्यायवाची शब्द है। दिल्ली वल्लभ षष्ठी तत्पुरुष समास हुआ है। पुनः तस्य भावः दिल्ली वल्लभस्य भावः दिल्ली वल्लभता ताम दिल्ली वल्लभताम, भाववाचक यहाँ तल प्रत्यय हुआ है। तस्य भावस्त्व तलौ, त्व और तल ये दोनों ही प्रत्यय भाववाचक होते हैं और तल प्रत्ययांत शब्द नित्य नपुंसकलिंग में प्रयोग होते हैं। जिनके अंत में हमें दिखाई देता है वे नित्य नपुंसकलिंग है, तल प्रत्ययांत शब्द। दोधूयन्ते, धूय कंपने धातु है यानी कांपना। हम देखते हैं कि हवा में ध्वज जो है वो इधर उधर कांप रहा होता है, उसी अर्थ में यहाँ ग्रहण है। और यहाँ यंग प्रत्यय है। यंग प्रत्यय जहाँ पे भी होता है, यंग प्रत्यय क्रिया के समभिव्याहार में होता है। समभिव्यवहार का अर्थ है क्रिया में सातत्य, क्रिया की वारंवारता को द्योतित करता है। तो यह यंगंत प्रयोग है, लट लकार में सिद्ध है और झ यानी बहुवचन में, आत्मनेपद का बहुवचन झ है, त अताम झ। इस प्रकार से हम देखते हैं जो हम हमारे अष्टादश तिप्तजी आदि प्रत्यय हैं, उन्हीं में से जो आत्मनेपद के प्रत्यय है त अताम झ झ या बहुवचन में आता है। संवृत्त, सम उपसर्ग पूर्वक ऋतुवर्तने धातु से त प्रत्यय करने पर यह संवृत्त शब्द सिद्ध होता है। अग्रे पश्यामः, तत्र मूलपाठः वर्तते। दक्षिणदेशो हि पर्वतबहुलोऽस्ति, अरण्यानि संकुलश्चास्तीति चिर उद्योगेनापि न अयम् अशकन् महाराष्ट्र केशरिणो हस्तयितुं। साम्प्रतम् अस्यैव आत्मीयो दक्षिणदेशशासकत्वेन शास्ति खान नामा प्रेष्यत इति श्रूयते। महाराष्ट्रदेशरत्नं यवनशोणितपिपासा कुलकृपाणः वीरता सीमन्तिनी सीमन्त सुंदर सांद्र सिंदूर दान दे दीप्यमान दोर्दण्डः। मुकुटमणिर्महाराष्ट्राणां भूषणं भटानां निधिर्नीतीनां कुलभवनं कौशलानां पारावारः परमोत्साहानां कश्चन प्रातः स्मरणीय स्वधर्माग्रह ग्रहग्रहीलः शिव इव धृतावतारः शिववीरश्च अस्मिन् पुण्यनगरात् यस्यैव सिंहदुर्गे ससेनो निवसति। आइए इसके अर्थ को समझते हैं। दक्षिण देशः, जो भारत का दक्षिण प्रदेश है, देश शब्द हम देखते हैं साहित्य में, यहाँ जहाँ कहीं हमें दृष्टिगोचर होता है वह जो वर्तमान समय में देश शब्द का अभिप्राय है उस अर्थ में नहीं, बल्कि एक भूभाग के लिए देश शब्द का प्रयोग होता है। तो दक्षिण देशः पर्वत बहुलोस्ति, जो दक्षिण का संपूर्ण भारत का भूभाग है वह अनेक पर्वतमालाएं, पर्वत श्रृंखलाएं हमें दिखाई देती है, दृष्टिगोचर होती है, जिनमें यह जिस क्षेत्र का वर्णन है वहाँ पर हम देखते हैं सतपुड़ा से प्रारंभ होकर सह्याद्रि आदि पर्वतमालाएं वहाँ पे दृष्टिगोचर होती है और वह अत्यंत घने जंगल है। इसलिए कहा आगे कि अरण्यानी संकुलश्चास्तीति, वहाँ अरण्य तो है लेकिन कैसे हैं, संकुल यानी बहुत घने जंगल हैं। चिर उद्योगेनापि न अयम अशकन महाराष्ट्र केसरिणो हस्तयितुम। संस्कृत पढ़ते समय हम ध्यान रखें, जहाँ हमें शब्दों में थोड़ी सी स्पष्टता न हो वहाँ हम विग्रह करके भी पढ़ सकते हैं। चिर उद्योगेन अपि न अयम अशकन, इस प्रकार से तो हमें स्पष्टता होगी, शब्द के अर्थ भी समझ में आएंगे। तो कहा कि चिर यानी बहुत काल तक उद्योग करने पर भी, परिश्रम करने पर भी, वह जिसका अभी प्रसंग चल रहा है औरंगजेब, वह दिल्ली का वल्लभ महाराष्ट्र केसरी को, महाराष्ट्र के शेर को, महाराष्ट्र के सिंह को हस्तयितुम न अशकन, उन्हें पकड़ नहीं पाया। सांप्रतम संप्रति अद्यावधि अस्यैव आत्मीयः दक्षिण देश शासकत्वेन शास्ति खान नामा प्रेष्यत इति श्रूयते। वर्तमान समय में इसी औरंगजेब का आत्मीय यानी पारिवारिक जन कहिए कि उनका आत्मीय व्यक्ति दक्षिण देश के शासक के रूप में शास्त्री खान नामक, जिसका शास्त्री खान नाम था, उसे भेजा जा रहा है, ऐसा ब्रह्मचारी गुरु बता रहे हैं कि ऐसा हमें सुनने में आया हुआ है। अब आगे के जितना भी प्रसंग है उसमें इस संपूर्ण जो काव्य है शिवराज विजय, उसके नायक का वर्णन है जो कि अत्यंत धीरोदात्त है। आगे कहते हैं कि महाराष्ट्र देश रत्नम, महाराष्ट्र देश के जो रत्न सदृश है, और यवन शोणित पिपासा आकुल कृपाणः, यवनों के शोणित अर्थात रक्त की पिपासा से आकुल है कृपाण जिनका, यानी यवनों के शोणित को बहाने के लिए, उनके शोणित को पीने के लिए जिनकी तलवार अभी भी प्यासी है, जो कुलबुला रही है, ऐसे नायक का वर्णन हो रहा है। आगे कहते हैं कि वीरता, वीरता का अर्थ हम सभी जानते हैं, तो कहते हैं वीरता सीमंतिनी, मानो वीरता रूपी सीमंतिनी नायिका, उसके सीमंत यानी केशव प्रदेश में सुंदर और सांद्र, सुंदर अच्छा और सांद्र यानी बहुत घना सिंदूर, सिंदूर का अर्थ हम सभी जानते हैं, जो सिंदूर दान विवाह प्रसंग में देखने को मिलता है उस समय प्रयोग होता है। जो वर होता है वो वधू का सिंदूर दान करता है, उनकी मांग भरना जिसे सामान्य भाषा में कहा जाता है, उसके लिए प्रयोग है। तो कहा कि सिंदूर दान दे दीप्यमान दोर दंड, दो यानी भुजाए, सिंदूर के दान से दे दीप्यमान है, चमकने वाली है, प्रवाह नक्षत्र के समान आभायमान है, ऐसी उनकी भुजाएँ और उनके दंड प्रदेश इस प्रकार से आलोकित हो रहे हैं। यानी कवि ये कहना चाहता है कि जैसे एक वर अपने वधू के सीमंत में यानी केशव प्रदेश में अपनी सीमंतिनी यानी अपनी कामिनी के सीमंत में केशव प्रदेश में सुंदर सिंदूर दान करता है और उससे स्वयं को गौरवान्वित महसूस करता है। इसी प्रकार इस संपूर्ण काव्य के जो नायक है वीर शिवाजी महाराज, वे वीरता रूपी, किसी सामान्य नहीं, वीरता रूपी सीमंतिनी यानी वीरता रूपी नायिका के सीमंत यानी उनकी जो मांग है उसको भर करके महाराज के जो दोनों ही वक्षस्थल और भुजदंड है वे दोनों ही अत्यंत गौरवान्वित हो रहे हैं। मुकुटमणिर महाराष्ट्रा नाम, और जो कि महाराष्ट्र के मुकुटमणि है। मुकुट का अर्थ हम सभी जानते हैं, जो जिसे सामान्य भाषा में सर पर रखा हुआ जो ताज होता है उसके लिए प्रयोग किया जाता है मुकुटमणि। वह उसी के समान वे महाराष्ट्र के मुकुटमणि हैं। भूषणम भटानाम, और भट यानी योद्धाओं के वो आभूषण है। निधिर नीति नाम, नीतियों के नए मार्ग के वे निधि है, यानी निधि का अर्थ होता है संपत्ति, खजाना जिसे हम कहते हैं। कुलभवनम कौशलानाम, और कौशल यानी जिसे आज भारत में इसका बहुत प्रचार है, स्किल डेवलपमेंट की चर्चा होती है, इसी स्किल को यहाँ कह रहे हैं कि वे कुल भवन है यानी आरंभिक स्थल है, कुल एक तरीके से कहेंगे कि यूनिवर्सिटी है, स्किल की वे यूनिवर्सिटी अपने आप में स्वयं में विश्वविद्यालय है। पारावारः परमोत्साह नाम, परम उत्साह के, परम ऊर्जा के वे पारावार यानी समुद्र है, पारावार से अर्थ है समुद्र। कश्चन प्रातः स्मरणीय, कोई प्रातः स्मरण के योग्य, स्वधर्म आग्रह ग्रह ग्रहिलः, स्वधर्म यानी अपने धर्म के प्रति आग्रहवान है और उसे ग्रहण करने में ग्रहिलः यानी ग्रहिल शब्द दो अर्थ में प्रयोग होता है, जिसमें ग्रहिल का जो मुख्य अर्थ है वो दृढ़तापूर्वक, क्रोध के साथ दृढ़तापूर्वक धारण करने के अर्थ में है। तो इस काव्य का जो नायक है वह सामान्य रूप से नहीं बल्कि अपने धर्म को धारण करने के लिए पूर्ण जोश से, पूर्ण ऊर्जा से, पूरे इसे कहेंगे कि समस्त ओजो भाग से इसे धारण करने के लिए इच्छुक है, प्रवर्तित है। शिव इव धृतावतार, भगवान शिव के समान मानो भगवान शिव ने ही स्वयं अवतार धारण किया हो। इस प्रकार शिववीर, इस संपूर्ण अनुच्छेद से क्या प्रतीत होता है कि शिववीर ही इस काव्य के नायक है। अस्मिन पुण्य नगरात, इस पुण्य नगर से, पुणे जो वर्तमान में पुणे शहर है महाराष्ट्र का, उस पुण्य नगर से नेदियसेव सिंहदुर्गे, नेदियसी का अर्थ होता है नज़दीक, समीप, अंतिक बाढ़योर नेद साधु, अंतिक यानी समीप के अर्थ में अंतिक के स्थान पर नेद आदेश होकर के या नेदियसी शब्द बनता है। सिंहदुर्गे ससेनः निवसति, सिंहदुर्ग में वह सेना सहित निवास कर रहे हैं। आइए कुछ विशेष शब्दों को हम जानते हैं। अरण्यानी शब्द आया था जिसमें अरण्य प्लस आनुक होकर के और तत्पश्चात अंगिश जो स्त्रीत्व विवक्षा में अंगिश प्रत्यय होकर के अरण्यानी शब्द बनता है। हस्तयितुम, हस्ते कर्तुम इति हस्तयितुम, हस्त शब्द से णिच प्रत्यय और तदनु तुमुन प्रत्यय करने पर यह सिद्ध होता है। यवन शोणित पिपासा आकुल कृपाणः, यवनानां शोणितम यवन शोणितम षष्ठी तत्पुरुषः, तस्य पिपासा इति यवन शोणित पिपासा, पुनः षष्ठी तत्पुरुषः समासः अत्र वर्तते। तया नाम यवन शोणित पिपासया आकुलः यवन शोणित पिपासाकुलः, पुनः अत्र तत् तृतीया तत्पुरुषः समासः वर्तते। तादृक् कृपाणः यस्य स यवन शोणित पिपासा कुलकृपाणः, अन्ते च बहुव्रीहि समासः। वीरता सीमंतिनी सीमंत सुंदर सांद्र सिंदूर दान दे दीप्यमान दोर्दंडः। जब हम इस प्रकार से बहुत विस्तृत पदों का विभाजन कर रहे होते हैं, समास कर रहे होते हैं, तो हमें लघु लघु पदों के मध्य में समास करके पुनः विस्तार की ओर आगे बढ़ना होता है। तो यहाँ प्रारंभ में दोर्भुजः इव दंडः दोर्दंडः, यहाँ कर्मधारय समास हुआ है। वीरता एव सीमंतिनी वीरता सीमंतिनी, यहाँ कर्मधारय हुआ है। तस्याः सीमन्तः वीरता सीमंतिनी सीमन्तः षष्ठी तत्पुरुष समास हुआ है। सुंदरम च सांद्रम च यत् सिंदूरम सुंदर सांद्र सिंदूरम बहुव्रीहि समास, तस्य दानम सुंदर सांद्र सिंदूर दानम पुनः षष्ठी तत्पुरुष समास हुआ है। वीरता सीमंतिनी सीमंते सुंदर सांद्र सिंदूर दानम, यहाँ सप्तमी तत्पुरुष हुआ है। तेन देदीप्यमानम वीरता सीमंतिनी सीमंत सुंदर सांद्र सिंदूर दान देदीप्यमानः तृतीया तत्पुरुष हुआ है। और अंत में वीरता सीमंतिनी सीमंत सुंदर सांद्र सिंदूर दान देदीप्यमानः दोर्दंडः यस्य स वीरता सीमंतिनी सीमंत सुंदर सांद्र सिंदूर दान देदीप्यमान दोर्दंडः।
इस प्रकार अंत में बहुब्रीहि समास हुआ है। स्वधर्माग्रह ग्रह ग्रहिलः, स्वधर्मे आग्रह स्वधर्माग्रह सप्तमी तत्पुरुष, तस्य ग्रह स्वधर्माग्रह ग्रह षष्ठी तत्पुरुष, और अंत में स्वधर्माग्रह ग्रहे ग्रहिलः स्वधर्माग्रह ग्रहिलः सप्तमी तत्पुरुष। अग्रे मूलपाठः वर्तते। विजयपुराधीश्वरेण सांप्रतम् अस्य प्रवृद्धवैरं कार्यं वा साधयेयं देहं वा पातयेयम् इत्यस्य सारगर्भा महती प्रतिज्ञा। सतीनां सतां त्रैवर्णिकस्य आर्यकुलस्य धर्मस्य भारतवर्षस्य च आशा संतानवितानस्य अयमेव आश्रयः। इयमेव वर्तमाना दशा भारतवर्षस्य। किम् अधिकं विनिवेदयामः? योगबलावगतसकलगोप्यवृत्तान्तेषु योगिराजेषु इति कत्वा विरमाम। इसके अर्थ को समझते हैं। वे कहते हैं विजयपुराधीश्वरेण, बीजापुर वर्तमान में जिसे निजाम कहा जाता है, बीजापुर का शासन उस समय वहाँ पे बीजापुर में यवनों का ही शासन रहा है, निजाम के रूप में हम जो पढ़ते हैं उसी के बारे में कहा गया है कि विजयापुराधीश्वरेण, उस विजयपुर के अधीश्वर यानी स्वामी यानी राजा के साथ संप्रति इस समय अस्य प्रवृद्ध वैरम, इस नायक छत्रपति शिवाजी महाराज का इस समय वैर भाव बढ़ा हुआ है, शत्रुता बढ़ी हुई है। और उनका कहना है कि कार्यम वा साधयेयम देहम वा पातयेयम, अर्थात या तो कार्य की साधना करूंगा यानी कार्य की सिद्धि करूंगा, अथवा देह का पातयेयम यानी देह का पतन होगा। एक ही निश्चय है, एक ही ध्येय है, एक ही उद्देश्य है और एक ही उनकी सारगर्भित महती प्रतिज्ञा है कि या तो इस शरीर का नाश होगा या तो लक्ष्य की सिद्धि होगी। इस प्रकार अपने लक्ष्य के प्रति अडिग रहने वाले इस संपूर्ण काव्य के नायक है। और आगे कहते हैं कि सती नाम सताम त्रैवर्णिकस्य, सतियों की जो उच्च कुलोत्पन्न और अपने आश्रम धर्म का पालन करने वाली स्त्रियां हैं उनके लिए सती शब्द प्रयोग है। सताम यानी सज्जनों का और त्रैवर्णिकस्य तीनों वर्ण का, जो तीनों ही वर्ण यहाँ परिगणित हैं उन सभी के, और आर्यकुलस्य इस संपूर्ण आर्यकुल का संपूर्ण श्रेष्ठ जनों के, भारत धर्मस्य इस सनातन धर्म का जो भारतवर्ष में नित्य प्रवाहमान है, भारत के जनसाधारण में, भारत के कण कण में जो धर्म प्रवाहमान है उसका, और भारतवर्षस्य इस संपूर्ण भारत भूमि की आशाओं के, आशाएं यानी जो इच्छित अभिप्सित आकांक्षाएं उनके लिए प्रयोग है। संतान यानी समूह, उन आशाओं के समूह का वितान यानी विस्तार यानी उनका फैलाव, उनकी सिद्धि का यही एकमात्र आश्रय है। यही जो नायक का जिनका वर्णन चल रहा है वे ही एकमात्र इसके आश्रय है। इयमेव वर्तमाना दशा भारतवर्षस्य, और सामान्य रूप से यही भारत की वर्तमान दशा है। इस प्रकार ब्रह्मचारी गुरु योगीराज को बताते हैं। किम अधिकम विनिवेदयामः, हम अधिक क्या आपसे निवेदन करेंगे, क्योंकि योग बलावगत सकल गोप्य वृत्तांतेषु, योग बल के माध्यम से, योग बल के, अ, सामर्थ्य से अवगत यानी जान लिया है, सकल यानी संपूर्ण, गोप्य यानी गूढ़तम वृत्तांत यानी जो संपूर्ण कथा है उसे आपने योग बल से जान लिया है। अतः आपके सामने पुनः पुनः वारंवार उन्हीं बातों को कहना निरर्थक होगा। इसी बात को योगीराज के सामने कहते हैं ब्रह्मचारी गुरु, और इन सभी बातों को कहकर अपनी वाणी को वे विराम देते हैं। आइए इसके मूल शब्दों को समझते हैं। कुछ विशेष शब्द यहाँ पर हैं। यथा साधयेयम, यह साध संसिद्धो धातु से णिच प्रत्यय और उसके पश्चात विधिलिंग लकार में मिप यानी उत्तम पुरुष एक वचन में साधयेयम यह रूप सिद्धि होती है। उसी प्रकार पातयेयम पत धातु से णिच प्रत्यय और विधिलिंग लकार में मिप प्रत्यय के माध्यम से पातयेयम सिद्ध होता है। सारगर्भा, सारः गर्भे यस्या सा सारगर्भा, यहाँ पर बहुव्रीहि समास हुआ है। आशा संतान वितानस्य, आशानाम संतानम, संतानम नाम समूह, आशानाम संतानम आशा संतानम षष्ठी तत्पुरुषः, तस्य वितानः आशा संतान वितानः, तस्य आशा संतान वितानस्य एवं षष्ठी तत्पुरुषः समासः अत्र वर्तते। विनिवेदयामः, वि उपसर्गपूर्वकात् नी उपसर्गपूर्वकात् विद धातोः णिचि प्रत्यये कृते तदनु लट् लकारे उत्तम पुरुषस्य बहुवचने मस् प्रत्यये कृते रूपमिदं सिद्धति। योग बलावगत सकल गोप्य वृत्तान्तेषु योगस्य बलं योग बलं षष्ठी तत्पुरुषः समासः अत्र विद्यते। तेन अवगताः योगबलेन अवगताः योगबलावगताः तृतीया तत्पुरुषः। तदनु सकलाः गोप्यतमाः वृत्तान्ताः सकलगोप्यतमवृत्तान्ताः कर्मधारयः अत्र वर्तते, यतोहि ते तानि विशेषणानि सन्ति। योगबलावगताः सकलगोप्यतमवृत्तान्ताः योगबलावगत सकलगोप्यतमवृत्तान्ताः तेषु योगबलावगत सकलगोप्यवृत्तान्तेषु कर्मधारयः अत्र समासः वर्तते। इस प्रकार हमने इस yavandurachar नामक पाठ में जाना। योगीराज ब्रह्मचारी गुरु से निवेदन करते हैं कि वर्तमान समय में भारत की जो दशा है उसे संक्षिप्त रूप से संक्षेप दिया आप वर्णन कीजिए।
जब वह ब्रह्मचारी गुरु इसे वर्णन करना चाहते हैं तो वह अनुभव करते हैं कि भारत की जो वर्तमान दशा है वह इतनी दयनीय है, इतनी रसातल को प्राप्त है कि यदि मैं उसे कहने जाऊँ तो मेरा हृदय फट जाएगा। उसे कहने के लिए निश्चित रूप से दम्भोली यानी वज्र की जिह्वा चाहिए होगी। इस प्रकार से जब वह कहने से पूर्व ही उनके शरीर की अवस्था हो जाती है, उनके होठ कांपने लगते हैं, उनकी श्वास गर्म होने लगती है, उनके स्वर जो है वो भरभराने लगता है, आवाज़ में स्पष्टता नहीं रहती, तो योगीराज यह भाप लेते हैं, क्योंकि इतने वर्षों का योग का अनुभव है, वह जान लेते हैं कि निश्चित ही भारतवर्ष की जो कथा है वह सकल वंचनामय है, सकल पापमय है, अनेक दुराचारों से ग्रसित है। फिर भी वे कहते हैं कि निश्चित रूप से मैं जानता हूँ यह संपूर्ण कथा जो है वह पापमय है, तथापि भारतवर्ष की इस कथा को मैं जानना चाहता हूँ, क्योंकि काल जो है, काल शक्ति, वह निश्चित ही रूप से कभी जनपदों को भी मरु कर देती है तो कभी मरु प्रदेश को भी जनपद कर देती है, कभी अरण्य को भी नवनिर्मित नगर के समान बना देती है तो कभी नगरों को भी भस्मसात कर देती है। इसलिए काल की शक्ति से परे कुछ भी नहीं है, उसका अतिक्रमण संभव नहीं है। अतः संक्षेप में कथा जानने को उत्सुक होते हैं। इसके अनंतर ब्रह्मचारी गुरु संक्षेप में कथा बताते हैं कि वीर विक्रमादित्य के जाने के पश्चात किस प्रकार इस देश में यवन राज्य का अंकुर हुआ, किस प्रकार सोमनाथ जैसे महातीर्थ को लूटा गया, द्वादश बार भारतवर्ष को लूटा गया, वाराणसी में अस्थि प्रदेशों के अस्थियों के पर्वत निर्मित किए गए और संपूर्ण भारत को पदाक्रांत किया गया। फिर भी इस संपूर्ण पदाक्रांत भारत में भी एक प्रदेश ऐसा शेष था जहाँ पर अभी भी आशा संतान वितान अवशेष थी, यानी आशाओं के संतान को वितान मिलने की संभावना थी। वह था दक्षिण प्रदेश और उस दक्षिण प्रदेश में इस काव्य के नायक वीर शिवाजी महाराज जन्म लेते हैं और जो कि धर्म के प्रति इतने आग्रहशील है, उसके रक्षण के लिए इतने तत्पर हैं कि उनका उद्घोष होता है, उनकी प्रतिज्ञा होती है कि या तो इस शरीर को त्यागूंगा या फिर अपने कार्य की सिद्धि करूंगा। तो इस प्रकार हम इस yavandurachar नामक पाठ को समझ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।